Hello friends, welcome back to my channel. तो गाइज़ आज मैं शेयर करने वाली हूँ इस criss cross hijab की कटिंग और stitching बहुत ही इजी तरीके से। तो इस तरह के hijab बनाने में हमारा काफ़ी टाइम लगता है और इन प्लेट्स को हमें पिन से टक करना पड़ता है और ये प्लेट्स खुलने का भी डर रहता है। तो देखिए ये criss cross hijab है जो ready to wear है, instant hijab है। तो हमने इसको बहुत ही आसानी से बताया है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबा दें ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का वीडियो। तो गाइज़ ये hijab बनाने के लिए मैंने दो मीटर रियॉन फैब्रिक लिया है। इस फैब्रिक का मटेरियल काफ़ी हल्का है जो हम दुपट्टे में आसानी से यूज़ कर सकते हैं। आप किसी भी तरह का फैब्रिक ले सकते हैं ये hijab बनाने में। तो यहाँ पर देखिए हमारी लेंथ तो दो मीटर है बट इसकी हमने विड्थ कम करनी है। विड्थ हम अपने hijab की रखेंगे थर्टी इंच। आप एक दो इंच कम या ज़्यादा कर सकते हैं जितनी भी आपको रिक्वायरमेंट है। तो मैं यहाँ थर्टी इंच पे मार्क करके इसको कट कर लूँगी और जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसमें से हम hijab की पट्टियाँ यूज़ करेंगे और इसकी हम बेल्ट बनाएंगे। तो देखिए थर्टी इंच की विड्थ पर हमने ये दुपट्टा कट कर लिया है। अब दुपट्टा तो हमारा तैयार है, बस जो हमारी रॉ एजेस है उसको हमने फोल्ड करना है। तो एक साइड से हमारे दुपट्टे में किनारी है और तीन साइड से हमने इस तरह से क्वार्टर इंच पर डबल फोल्ड करके चारों तरफ से इसको हैम कर देना है और इस तरह से हमारा दुपट्टा तैयार हो जाएगा। इसके बाद जो हमारी दुपट्टे की विड्थ में से फैब्रिक बचा है इसमें से हमने अपने criss cross के लिए पट्टियाँ कट करनी है। तो देखिए यहाँ से हमने फैब्रिक की लेंथ में इस तरह से कट कर लेना है। तो यहाँ पर हम 3.5 इंच पर मार्क करेंगे विड्थ के लिए और इसकी लेंथ के लिए हम 10 इंच पर मार्क करेंगे। इस तरह से हम एक सीधी पट्टी कट कर लेंगे। अब इसी तरह से मैं सात पट्टियाँ और, और कट करूँगी क्योंकि मुझे अपने criss cross में पूरी एट पट्टियाँ लगानी है, यानी चार पट्टियाँ हमने एक साइड में लगानी है और चार पट्टियाँ हमने एक साइड में लगानी है। तो इस तरह से देखिए मैंने लगभग आठ पट्टियाँ कट कर ली हैं। अब हमने इनको डबल फोल्ड करके स्टिच करना है। तो ये हमने कैसे करना है चलिए आपको मशीन पे दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरह से ये पट्टियाँ मैंने तैयार कर ली हैं। तो ये मैंने कैसे की हैं वो मैं आपको एक पट्टी तैयार करके दिखा देती हूँ, तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। पट्टी को हमने डबल फोल्ड करना है और यहाँ से वन फुट के मार्जिन से स्टिच करना है। इसके बाद दूसरी साइड से भी हमने उतना ही मार्जिन लेना है इस तरह से।
इसके बाद हमने इसके कॉर्नर्स कट कर देने हैं इस तरह से। अब किसी नोकीली चीज़ से हम इसको राइट साइड में टर्न करेंगे तो इस तरह से ये पट्टी हमारी राइट साइड में टर्न हो जाएगी। अब इसको अच्छे से हम कॉर्नर्स निकालेंगे और इस पर हम आयरन कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमारी सारी पट्टियाँ तैयार हो गई हैं। अब देखिए इसके बाद हमने अपने हिजाब का क्रिस क्रॉस तैयार करना है। तो देखिए फोल्ड वाली साइड नीचे रहेगी और जो हमारी सिलाई वाली साइड है वो इस तरह से रहेगी। बिल्कुल इसी तरह से हमने सारी पट्टियाँ रखनी हैं। तो दूसरी पट्टी भी हमने बिल्कुल इसी तरह से इसके ऊपर इस तरह से रखनी है। तो ये थोड़ा सा हमारा तिरछा शेप आएगी इस तरह से। अब इसके ऊपर हमने दूसरी पट्टी भी इसी तरह से रखनी है और गैप हमने हाफ इंच से थोड़ा कम रखा है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर इसको पिन से सेट कर देंगे और अब हमने इसको सिलना है। तो जो सिलाई है हमारी वो ऊपर वाली पट्टी पर आएगी, लेकिन जो हमारी नीचे वाली पट्टी है उसके साथ हमने इसको दबाना है कुछ इस तरह से। अब इसके बाद हम यहाँ पर इसको निकाल के कंप्लीट कर देंगे। अब दूसरी साइड में हमने अलग पट्टी रखनी है, वो भी हमने उसी तरह से रखनी है जैसे हमने और पट्टियाँ रखी हैं, यानी फोल्ड वाली साइड नीचे रहेगी और स्टिच वाली साइड ऊपर रहेगी और गैप हमारा बराबर रहेगा। इसी तरह से अब हम इसको भी सिलेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं चार पट्टी एक साइड में यूज़ कर रही हूँ और चार एक साइड में, टोटल हमारी एट पट्टियों से क्रिस क्रॉस बनेगा। आप चाहे तो इसको एक दो कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब देखिए हमने दूसरी पट्टी इस साइड में लगा ली है। अब तीन पट्टियाँ हमारी इस साइड में भी आ गई हैं। तो पिन से हम हाथों हाथ सेट करते रहेंगे। इसके बाद इस साइड में हमारी ये चार पट्टियाँ आ गई हैं और आप प्लेट्स का गैप देख सकते हैं, जो हमारा गैप है वो बराबर रहेगा। तो इस तरह से एक साइड में हमारी चार पट्टियाँ आ गई हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, तभी आपको पूरी वीडियो समझ में आएगी और आपके डिज़ाइन में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अब देखिए चार पट्टियाँ हमारी एक तरफ लग चुकी हैं। अब हमें सिर्फ एक पट्टी और लगानी है, तो टोटल हमारी चार पट्टियाँ हो जाएंगी दोनों साइड। अब बिल्कुल इसी तरह से हमने लास्ट वाली पट्टी और रख लेनी है। तो ये हमारी चार पट्टियाँ हो गई हैं। तो इस तरह से ये हमारा हिजाब का criss cross तैयार हो गया है।
तो फ्रेंड्स, कुछ ऐसी बात जो मैं वीडियो में आपको अच्छे से नहीं समझा पा रही हूँ, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। तो देखिए इस तरह से ये हमारा क्रिस क्रॉस तैयार हो गया है। अब हमने इसके लिए बेल्ट तैयार करनी है। तो सबसे पहले हम इसकी ये साइड से मेजर करेंगे। तो ये यहाँ से ये ढाई है और इसी तरह से दूसरी साइड भी इसकी ढाई इंच होनी चाहिए। तो ये परफेक्ट ढाई इंच है। तो फ्रेंड्स, इसकी बेल्ट कैसे तैयार करनी है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो पट्टियाँ ली हैं। अभी हमारे क्रिस क्रॉस की चौड़ाई ढाई इंच थी, तो ढाई का डबल होता है फाइव। तो यहाँ पर मैंने फाइव में एक इंच और प्लस किया है तो हो गया सिक्स इंच। तो सिक्स इंच की चौड़ाई पर मैंने ये पट्टियाँ ली हैं दो, और इनकी लंबाई दोनों की पंद्रह इंच है। इसके बाद दोनों पट्टियों को इस तरह से डबल फोल्ड करके यहाँ पर हम एक नॉच लगा लेंगे। अब यहीं से हमने अपने क्रिस क्रॉस को इससे जॉइंट करना है। तो देखिए इसको कैसे जॉइंट करना है, जो हमारी क्रिस क्रॉस का फोल्ड वाला एरिया है इसको हमने कट पे इस तरह से रखना है और यहाँ से हमने बेल्ट को डबल फोल्ड कर देना है और हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए हम इसको सिलेंगे। तो देखिए इसको हमने जो हमारा नॉच है वहाँ पर रखा है और इस तरह से इसके ऊपर हमने ओवरलैप किया है अपनी बेल्ट को। अब स्टार्टिंग में लॉक करेंगे और जहाँ तक हमारा criss Cross है वहाँ तक हमने सिलाई को रोकना है। इसके बाद लगभग हाफ इंच हमारा जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको सिलना है। तो अंदर वाली क्रॉस को इस तरह से अंदर रखना है और दोनों फैब्रिक जो हमारे बेल्ट के हैं साइड से दोनों को पकड़ के हाफ इंच के मार्जिन से इसको नीचे तक सिल देना है। तो फ्रेंड्स ये बहुत आसान है, बस आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। इसके बाद हम इसको यहाँ से निकाल लेंगे। अब यहाँ से थोड़े से हम कॉर्नर्स इसके कट कर देंगे। अब इसको हमने इस तरह से पकड़ना है और बाहर की तरफ सीधा कर देना है। तो देखिए ये बहुत आसानी से सीधा हो गया है। तो यहाँ पर आपको जो भी अपने बेल्ट की लेंथ लेनी है यहाँ से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने 15 इंच पर इसको कट किया था, अभी ये 14 इंच पर तैयार हो जाएगा। दोनों तरफ से हाफ हाफ इंच हमारा मार्जिन गया है। इसके बाद हम इसको हाफ इंच अंदर करेंगे और यहाँ से इसका जो हमारा ओपन वाली साइड है इसको बंद कर देंगे। तो यहाँ से अगर आपको अपनी पट्टी की लेंथ ज़्यादा लगती है तो यहाँ से आप कम कर सकते हैं बाद में भी। अब देखिए हमें दूसरी साइड की बेल्ट भी सेम इसी तरह से लगानी है। तो जो हमारे बेल्ट लगाने का हिसाब था वो जो भी हमारी क्रिस क्रॉस की चौड़ाई है उसके डबल करके एक इंच ऐड करना है। यानी हमारे बेल्ट क्रिस क्रॉस की चौड़ाई ढाई इंच है तो ढाई का डबल हो गया फाइव इंच। फिर उसमें हमने एक इंच ऐड किया सीमिंग अलाउंस के लिए और उसमें हमने सिक्स इंच पर उसको कट कर दिया। तो देखिए ढाई पर तो ये हमारा जो क्रिस क्रॉस है यहाँ तक ये सिल गया। इसके बाद अब यहाँ से हाफ इंच हमारा फैब्रिक एक्स्ट्रा है तो इसको हम यहाँ से सिल देंगे। तो ये हमारी बेल्ट की चौड़ाई भी ढाई इंच हो जाएगी। तो बहुत ही आसान है ये, बस थोड़ा आपको ध्यान से वीडियो देखना है और उसको उसी तरह से फॉलो करना है। अब देखिए दोनों साइड से हमारी बेल्ट लग चुकी है, तो इसको भी हम राइट साइड में टर्न कर लेंगे इस तरह से।
इसके बाद इसके साइड से भी हम ये अपने इसके जो हमारा ओपन साइड है यहाँ से हम इसको अंदर फोल्ड कर लेंगे और ये तैयार हो जाएगा। तो गाइज़ वीडियो यूज़फुल रहा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके कमेंट ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबा दें। तो यहाँ पर देखिए दुपट्टे में हमने जो हमारा हेमिंग का काम था वो भी कर लिया है और दुपट्टे के एक साइड में हमारी किनारी है, बाकी तीन साइड में हमने इसको डबल फोल्ड कर लिया है इस तरह से। अब हमने इस दुपट्टे में अपना criss cross वाला हिजाब लगाना है। तो यहाँ पर देखिए एक साइड से हमने इसको इस तरह से रखना है। दुपट्टा हमारा राइट साइड में है इस तरह से और जो हमारी किनारे वाली साइड है दुपट्टे की वहाँ से हमने इसको मेजर कर करना है। तो यहाँ पर आप इसकी लंबाई फिफ्टीन ट्वेंटी फाइव इंच भी ले सकते हैं, बट मैं यहाँ पर ट्वेंटी टू इंच लूँगी। अब यहाँ से इसको हमने डबल फोल्ड करके पकड़ना है और इस तरह से हमने इसको रख लेना है। इसके बाद देखिए जो हमारा criss cross hijab है इसको हमने सेंटर में से इस तरह से फोल्ड कर लेना है और यहाँ से इसको चेक करना है जहाँ भी हमारा criss cross एंड होता है यहाँ पर मार्क कर लेंगे। अब वन साइड से लगभग दो इंच पर ऊपर की तरफ मार्क करेंगे। अब इन दोनों मार्क को हम इस तरह से स्लांट में मार्क कर देंगे। इसी मार्किंग पर हमने कट कर लेना है। अब यहीं से हमने अपने criss cross hijab को इससे अटैच करेंगे। तो देखिए इसको हम इस तरह से ओपन कर लेते हैं। अब इसको हमने इस तरह से जॉइन करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम सेंटर में एक मार्क कर लेंगे इस तरह से। अब यहाँ पे भी हमने सेंटर में मार्क कर लेना है। तो दोनों की राइट साइड एक दूसरे को फेस करते हुए रखेंगे देखिए, और एक दूसरे के सामने हमने मार्क को भी रखना है और यहाँ से सिलना स्टार्ट करना है। इसके बाद हमने इसको यहाँ से सिलना है। तो चलिए हम इसको मशीन पर सिल कर दिखाते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने सेट कर लिया है। अब यहाँ से हमारा लगभग हाफ इंच का मार्जिन सिलेंगे। अब जो हमारा मार्क था यहाँ पर हल्का सा कट लगाएंगे इस तरह से। अब यहाँ से अच्छे से सेट करेंगे। दोनों मार्क एक दूसरे के सामने आने चाहिए जो हमने मार्क किए थे सेंटर के। तो इस तरह से मार्क पे आने के बाद नीडल को हमने नीचे रखना है और फैब्रिक को हमने ऊपर वाली पट्टी को घुमाना है इस तरह से। अब बिल्कुल इसी तरह से हमने दूसरी तरफ भी सिल देना है और यहाँ लाकर हमने अपनी स्टिच को ख़त्म कर देना है। इसके बाद हम इसको राइट साइड में इस तरह से देखिए टर्न कर लेंगे तो ये हमारा हिजाब तैयार है। इसके बाद हमने एक स्टिच और लगानी है। तो ये मैं वन फुट के मार्जिन पर लगाऊंगी ताकि जो हमारा criss cross hijab है वो दुपट्टे के साथ अच्छे से सेट हो जाए। और यहाँ पर कॉर्नर है तो ये अच्छे फूले नहीं, तो यहाँ पर हमने एक कवर स्टिच करनी है वन फुट की दूरी पर।
तो इस तरह से ये हमारा criss cross hijab तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस हिजाब को एक बार ट्राई ज़रूर करें। I hope ये हिजाब आपको बहुत पसंद आएगा। यहाँ पर फैब्रिक आप अपनी चॉइस से ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा हिजाब बिल्कुल परफेक्टली तैयार हो गया है। इस तरह के हिजाब की मार्केट में आजकल बहुत ट्रेंड है, तो ये हिजाब इजीली आप घर में बना सकते हैं। आप किसी भी purane dupatte के साथ इस हिजाब को बना सकते हैं, यानी आप इसको जॉर्जेट में भी बना सकते हैं और किसी रियॉन फैब्रिक में या फिर आप कॉटन फैब्रिक में भी बना सकते हैं। ये वीडियो मेरे एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्टेड वीडियो है, जिन्होंने मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम करके इस तरह के हिजाब की रिक्वेस्ट की थी। तो गाइज़, अगर आपको भी इसी तरह की कोई भी रिक्वेस्टेड वीडियो बनानी है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो करें। इंस्टाग्राम का लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। इसी के साथ आपको वीडियो यूज़फुल रहा तो वीडियो को लाइक करके अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.